Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम पढ़ेंगे conditional sentences and if clauses, और ये वीडियो क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए और सभी SSC एग्जाम्स के लिए। इसमें हम बेसिक कॉन्सेप्ट समझेंगे Conditional Sentences की और If Clauses क्या होते हैं इनको हम देखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यहाँ मैं इस ऑनलाइन मॉक टेस्ट सीरीज़ के बारे में आपको बताना चाहूँगा। यदि आप इसके थ्रू प्रैक्टिस करना चाहते हैं और रियल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप इसे ले सकते हैं एक साल के लिए। इस वेबसाइट को आपको विजिट करना होगा test dot english advantage dot in, और यहाँ से आप जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, आपको बेस पैक लेना है या कॉम्बो पैक लेना है, वो आप ले सकते हैं और इसको एक्टिवेट करके इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए आप देखते हैं Conditional Sentences। Conditional Sentences होते क्या हैं। देखिए यहाँ से आ, मैं थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ आपको कि Conditional Sentences होते क्या हैं। A sentence where an action is dependent on another action और condition is called a conditional sentence. Actually condition का मतलब होता है शर्त हिंदी में। तो जब किसी काम का पूरा होना या ना होना किसी आ, किसी शर्त पर डिपेंड होता है तो उस तरह के सेंटेंसेस को हम Conditional Sentences में रखते हैं, और english grammar में इसको हम Conditionals भी बोलते हैं। <clears throat> तो तीन तरह की कंडीशन होती हैं basically, open condition, imaginary condition and unfulfilled condition. और कुछ टाइप इसके और होते हैं तो उसको मैं फोर्थ कैटेगरी में आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं इसमें बेसिक्स। एक कंडीशनल जो सेंटेंस होता है उसके दो पार्ट होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक होता है कंडीशनल पार्ट और एक होता है रिजल्ट पार्ट, या आप कह सकते हैं कि एक होता है इफ पार्ट और दूसरा होता है मेन पार्ट। तो ये दो पार्ट में एक कंडीशनल सेंटेंस डिवाइड रहता है और इन दोनों पार्ट को आप इंटरचेंज कर सकते हैं, यानी ये जरूरी नहीं है कि आप इफ, इफ पार्ट को पहले रखें और मेन पार्ट को बाद में रखें। आप मेन पार्ट को या रिजल्ट पार्ट को आप पहले रख सकते हैं और फिर भी आपका सेंटेंस करेक्ट ही रहेगा। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए, if you work hard you will succeed in SSC exam and you will succeed in SSC exam if you work hard. तो ये दोनों ही सेंटेंसेस करेक्ट हैं यहाँ पर। चलिए आगे देखते हैं। <clears throat> देखिए ये ओपन कंडीशन है। ओपन कंडीशन में इफ जो पार्ट होगा उसमें हम प्रेजेंट सिंपल टेंस को यूज करेंगे और जो मेन पार्ट होगा उसमें हम विल, शैल, मे या कैन, मीनिंग के अकॉर्डिंग कुछ भी इसमें से हम यूज कर सकते हैं, लेकिन इफ पार्ट में केवल प्रेजेंट सिंपल टेंस का हम यूज करेंगे। जैसे यहां पर ये सेंटेंस देखिए, if I go to Jaipur I will see Hawa Mahal. ठीक है, तो ये सेंटेंस सही है, लेकिन ये गलत क्यों है? क्योंकि इसमें इफ पार्ट में विल का यूज हुआ है ये, तो इसलिए ये वाला सेंटेंस इनकरेक्ट है और ये वाला जो सेंटेंस है ये करेक्ट है। <clears throat> ऐसे ही इस तरह से ये वाला देखिए, नीचे वाला सेंटेंस, ये ऊपर वाला सेंटेंस करेक्ट है। Rahul will help you provided you mend your ways. Rahul आपकी सहायता करेगा बशर्ते कि आप अपना तरीका सुधार लें। प्रोवाइडेड का मतलब होता है बशर्ते।
तो नीचे वाला सेंटेंस इनकरेक्ट है, ऊपर वाला सेंटेंस आपका करेक्ट है। In the case of universal truth both clauses are written in simple tense. यदि हम किसी यूनिवर्सल ट्रुथ की बात कर रहे हैं या किसी फैक्ट की बात कर रहे हैं तो उसमें हम दोनों ही क्लॉजेस को प्रेजेंट सिंपल टेंस में ही रखेंगे। If you heat ice it turns to water. ठीक है, ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है या एक फैक्ट है कि जब हम बर्फ को गर्म करते हैं तो वो पानी में बदल जाती है। If you boil water it turns to vapour, तो ये भी एक फैक्ट है। तो यहाँ पर हम दोनों ही क्लॉजेस को सिंपल टेंस में रखेंगे। आगे देखते हैं, if clauses are written in continuous tense, if we talk about future arrangement. यदि आप फ्यूचर अरेंजमेंट की बात कर रहे हैं तो if clause को आप गोइंग टू के साथ भी लिख सकते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में। If you are going to purchase a bike, I will ask my assistant to show you the dealer's shop. ठीक है, तो इस तरीके से भी आप इस सेंटेंस को लिख सकते हैं और ये सेंटेंस आपका करेक्ट है और नीचे वाला सेंटेंस भी करेक्ट है। अब देखिए Conditional Sentences में यदि इन वाक्यों का, यदि इन शब्दों का प्रयोग होता है तो उन शब्दों के बाद आप हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस का ही प्रयोग करेंगे। Unless, until, till, in case, when, lest, after, before, as soon as, if, provided और सपोज, इन शब्दों के बाद Conditional Sentences में आप प्रेजेंट सिंपल टेंस का यूज करेंगे। ये एक रूल है। अनलेस और अनटिल और लेस्ट, ये तीन नेगेटिव वर्ड हैं। ठीक है, अनलेस आता है सिंपल कंडीशन के लिए, अनटिल आता है टाइम रिलेटेड कंडीशन के लिए, और लेस्ट जो है वो एक नेगेटिव वर्ड है। ठीक है, और इसका मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो जाए, लेस्ट का मतलब ये होता है। तो लेस्ट के साथ कभी भी नॉट मत लगाइए, अनटिल वाले पार्ट में कभी भी नॉट मत लगाइए और अनलेस वाले पार्ट में भी कभी भी नॉट मत लगाइए। अब यहां पर सेंटेंसेस देखिए, you will succeed provided you will work hard, you will succeed provided you will work work hard. तो ये वाला जो पार्ट है ये गलत है, यहाँ पर विल नहीं आएगा, यहाँ पर विल सही है। ये जो प्रोवाइडेड वाला जो पार्ट है ये है कंडीशनल पार्ट। ठीक है, you will succeed provided you work hard, ये नीचे वाला जो सेंटेंस है ये आपका करेक्ट सेंटेंस है। यहाँ पर देखिए मैंने और, और कुछ एग्जाम्पल दी हैं, अनलेस से काफ़ी सारे एग्जाम्पल दिए हैं। Unless you will meet your manager, गलत है ये, unless you meet your manager. Unless you work hard you will succeed. अब देखिए ये वाले सेंटेंस तो आपको समझ में आ गए होंगे, लेकिन इस वाले सेंटेंस में क्या गलती है? अनलेस यू वर्क हार्ड, तो अनलेस के बाद हम प्रेजेंट सिंपल टेंस लगाएंगे, तो ये वाला पार्ट तो सही है, लेकिन ये वाला पार्ट गलत क्यों है? क्योंकि यू वाले पार्ट में भी विल लगाए तो उस हिसाब से तो ये सही होना चाहिए। ये देखिए ग्रामेटिकली सही है, लेकिन इसका मीनिंग जो निकलेगा वो गलत निकलेगा। इसका मीनिंग ये निकलेगा कि यदि तुम मेहनत नहीं करोगे तो सफल हो जाओगे। Unless you work hard you will succeed, तो आपको बोलना पड़ेगा कि unless you work hard you will not succeed. Unless वाले पार्ट में जब नॉट लगा है तो इस वाले पार्ट में भी आपको नॉट लगाना होगा। ये काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। <clears throat> तो इस तरीके से इस सेंटेंस को आपको करेक्ट करना होगा। ये नीचे मैंने और सेंटेंस दिए हैं, ये करेक्ट सेंटेंस है, और ये नीचे वाला भी देखिए पैसिव वॉइस में दिया है तो ये भी करेक्ट सेंटेंस है। तो इस तरीके से हम मीनिंग के अकॉर्डिंग जो दूसरा पार्ट है उसमें मे, कैन, विल और शैल हम लगा सकते हैं, लेकिन जो इफ़ वाला जो पार्ट है उसको हम नॉर्मली प्रेजेंट सिंपल टेंस में ही लिखते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी हम इफ़ वाले पार्ट को लिख सकते हैं यदि मीनिंग प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का है तो। If he has written the thesis I will send it to the professor. ठीक है, ये बेसिकली कंडीशन नहीं है, यहाँ पर केवल एक इंडिकेशन हम दे रहे हैं कि यदि उन्होंने थीसिस को पूरा कर लिया है तो मैं इसको प्रोफेसर तक भेज दूंगा। ये स्ट्रिक्टली स्पीकिंग कंडीशन नहीं है, ये केवल एक सेंटेंस है। आगे देखिए इमेजिनरी कंडीशन। इमेजिनरी कंडीशन में इफ क्लॉज को हम we to के साथ लिखते हैं, पास पास्ट सिंपल टेंस के साथ, और मेन क्लॉज में हम ये इन शब्दों का प्रयोग करते हैं, वुड, could, माइट और V one. If he invited me I would go there, यदि उसने मुझे, यदि वो मुझे बुलाता तो मैं वहां पर जाता। ये सेंटेंस का मतलब है। If I had two cars I would give one to you, यदि मेरे पास दो कारें होती तो मैं एक आपको दे देता। तो इसमें हैड का मतलब है कि ओन के लिए हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पर वुड है और वुड के साथ यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म लगा हुआ है तो ये सेंटेंस सही है। यहाँ पर हैड लगा है और हैड ओनिंग के लिए आ रहा है तो ये सेंटेंस सही है। अब यहाँ पर यदि वुड की जगह विल कर दें या शैल कर दें, यहाँ पर हैड की जगह हैव कर दें तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा आपका। तो इस तरीके से कॉन्सेप्ट्स को आपको समझना है। आगे देखते हैं, ये तीसरी कंडीशन है अनफुलफिल्ड कंडीशन। इसमें जो इफ पार्ट होता है उसमें हम हैड प्लस we three लगाते हैं, हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, और जो मेन पार्ट होता है उसमें वुड, माइट और कुड के साथ हम हैव लगाते हैं और उसके बाद फिर we three लगाते हैं। इसमें से किसी भी पार्ट को आप चेंज करते हैं तो सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। हैड के साथ यदि आप we to लगा देते हैं या हैड के स्थान पर आप हैव रखते हैं, ठीक है, या वुड के स्थान पर आप विल रखते हैं तो ये सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। तो ये है तीनों के तीनों करेक्ट सेंटेंसेस और ये हैं इनकरेक्ट सेंटेंसेस। ठीक है, इनको हम पढ़ते हैं। If he had helped me in that situation I wouldn't have failed, तो ये है करेक्ट, क्योंकि हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगी है तो ये करेक्ट है, और यहाँ पर वुड के वुड हैव लगा है और हैव के साथ ये फील्ड लगा है थर्ड फॉर्म, तो ये करेक्ट है। <clears throat> देखिए इफ ही हैड को आप हैड ही भी बोल सकते हैं तो ये सेंटेंस भी करेक्ट है। Had he helped me in that situation I would not have failed, तो ये वाला सेंटेंस जो है सेकंड वाला ये भी करेक्ट है। और नीचे वाले सेंटेंस में क्या किया है कि इफ पार्ट को और मेन पार्ट को इंटरचेंज कर दिया है, ठीक है, तो इंटरचेंज करने से सेंटेंस गलत नहीं होगा, सेंटेंस आपका सही रहेगा।
अब यहाँ देखते हैं यहाँ क्या गलती हो रही है। इफ़ देखिए इफ़ वाले पार्ट में वुड have रख दिया है, इफ़ वाले पार्ट में ये इफ़ वाला जो पार्ट है इसमें हेड आएगा तो यहाँ वुड have कर दिया है तो इसलिए सेंटेंस गलत हो गया। यहाँ पर हेड के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं आई तो ये गलत हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वुड के बाद इस वाले पैटर्न में वुड have आएगा, यहाँ हैज कर दिया है तो ये गलत हो गया, और यहाँ पर वुड की जगह विल कर दिया है तो ये गलत हो गया। तो इस तरीके से अलग अलग तरीकों से इस सेंटेंस को गलत किया जा सकता है और इसी तरीके से सेंटेंस आपके एग्जाम में आते हैं। कहीं पर कोई पार्ट गलत है, कहीं पर कोई कोई पार्ट गलत है, तो बेसिक कॉन्सेप्ट में कुछ चेंजेस करके उस सेंटेंस को गलत कर दिया जाता है और इस तरह के सेंटेंस एग्जाम में आते हैं। कंडीशनल स्टेट, स्टेट का मतलब है कि आ, कहीं पर आ, किसी चीज़ का होना। जैसे यदि मैं बोलूं कि मैं एक टीचर हूं तो ये स्टेट है, इसमें हम आ, इसमें हम एक्शन नहीं हो रहा है इस सेंटेंस में। इस सेंटेंस में हम स्टेट को इंडिकेट कर रहे हैं कि कोई व्यक्ति किस स्टेट में है। तो स्टेट वाले सेंटेंसेस में हम वर का प्रयोग करते हैं। जैसे if I were the prime minister of India, यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता, ठीक है। तो ये काल्पनिक सेंटेंस हैं। काल्पनिक सेंटेंसेस में हम सभी सब्जेक्ट के साथ वर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर if I were, if I were और इफ आई हैड बीन. देखिए यदि वुड आएगा तो आप वर लगाइए, ठीक है, यदि वुड आएगा और वुड हैव आता है तो आप हैड बीन लगाइए। यहाँ पर ये अनफुलफिल्ड कंडीशन है और ऊपर वाली इमेजिनरी कंडीशन है। यदि केवल वुड आता है यहाँ पर तो यहाँ पर वर लगाइए, और यदि यहाँ पर वुड हैव का प्रयोग हो रहा है तो यहाँ पर फिर हैड बीन लगाइए, ठीक है। और ऐसे यदि इफ आई वर यू, यदि मैं आपकी जगह होता तो मैं उसको कभी टॉलरेट नहीं करता, तो ये इमेजिनरी सेंटेंस है इसलिए इसमें वर लगाया है। ये भी इमेजिनरी सेंटेंस है, इसमें भी हमने इस तरह के सेंटेंस काफ़ी आते हैं एग्जाम्स में, पर्टिकुलरली एसएससी एग्जाम में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें वॉज लगा दिया तो ये गलत हो गया, और नीचे वाला सेंटेंस आ, ये दोनों ही सेंटेंस इनकरेक्ट हैं क्योंकि इसमें वॉज लगाया यहाँ पर, इसमें वर लगाया, लेकिन यहाँ पर फिर विल लगा दिया है, तो ये दोनों ही सेंटेंस इनकरेक्ट हैं यहाँ पर। चलिए आगे देखते हैं। देखिए ये कुछ वर्ड दिए हैं यहाँ पर, as though, as if, if, would that और I wish, ठीक है। इनके बाद हम वर का प्रयोग करते हैं। काफी इंपॉर्टेंट रूल है ये। जैसे ये वाला सेंटेंस देखिए, if I were well I would prefer tea to cold drink. यदि मैं ठीक होता, यदि मेरी तबीयत सही होती तो मैं टी प्रेफर करता कोल्ड ड्रिंक के स्थान पर। इसमें वर के स्थान पर यहाँ पर एम लगा दिया है, इसलिए ये गलत हो गया सेंटेंस। ये वाला सेंटेंस जो है ये सही है।
Were to plus V one का प्रयोग हम इमेजिनरी प्लानिंग को दिखाने के लिए करते हैं कि यदि ऐसा करना होता तो, तो क्या होता। Were to plus V one, ठीक है, इसको अच्छे तरीके से समझिए। यदि उसको यहाँ पर इस समय आना होता, ठीक है, यदि मुझे वहाँ पर इस समय जाना होता, ये इमेजिनरी प्लानिंग है। तो इमेजिनरी प्लानिंग में हम were to plus V one का प्रयोग करते हैं। जैसे ये वाला सेंटेंस देखिए, if any of the founding fathers of our constitution were to return to life for a day, his opinion of our amendments would be interesting. मतलब यदि हमारे जो फाउंडिंग फादर थे कॉन्स्टिट्यूशन के, यदि उनको एक दिन के लिए वापस आना होता आज की दुनिया में, तो उनके लिए हमारे जो अमेंडमेंट्स हैं, हमने जो सुधार किए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, वो बड़े इंटरेस्टिंग होते। तो ये सेंटेंस का मतलब है, इसमें आप वर टू लगाएंगे, ऊपर वाले सेंटेंस में आपने वॉज टू लगाया है, इसलिए वो सेंटेंस गलत हो गया है, ये सेंटेंस गलत हो गया है और ये सेंटेंस सही है। तो ये भी काफ़ी अच्छा सेंटेंस है, were to plus V one, imaginary planning के लिए इसको हम यूज करेंगे। और यहाँ पर एज if का बताया है, एज if का हम कई तरीके से यूज करते हैं। देखिए एज if के बाद यदि हम इमेजिनरी कोई सेंटेंस लगा रहे हैं तो उसके बाद हम वर का प्रयोग करेंगे, और एज if का प्रयोग जब हम केवल कंपैरिजन के लिए करते हैं तो उसको हम प्रेजेंट सिंपल टेंस में भी लिख सकते हैं। जैसे ये वाला सेंटेंस देखिए, you you look as if you have seen a ghost, ठीक है, ये वाला सेंटेंस यदि आप पढ़ें, आपको देखकर ऐसा लगता है कि आपने अभी अभी एक भूत को देखा है। तो इसमें हम एक तरह से एज if का प्रयोग एक, एक तुलना करने के लिए कर रहे हैं कि आपकी कंडीशन ऐसी लग रही है कि जैसे आपने किसी भूत को देखा हो, ठीक है। तो ये सेंटेंस सही है। और यहाँ पर देखिए, it doesn't look as if the economy will improve any time soon, मतलब ऐसा लगता नहीं है कि इकोनॉमी जो है वो जल्दी से इंप्रूव होगी। तो एक तो हम एज if को इस तरीके से प्रयोग करते हैं जिसमें एज if का प्रयोग होता है लाइक, लाइक या सिमिलरिटी को बताने के लिए, ठीक है। तो एज if, as दो और लाइक, ये तीनों सेम वर्ड हैं। तो यहां पर मैं पढ़ देता हूं इसको और आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। As if is a conjunction, it is used to say how something seems from the information known. जो इंफॉर्मेशन हमें पता है उससे हमें ये लगता है कि आ, कोई चीज़ इस तरह से लगती है या इस तरह से दिखती है। It is more formal way of saying like and is used in the same way as as though. मतलब एज if, as दो और लाइक, ये तीनों सेम सेंस में यूज होते हैं। In all, all of the following sentences and examples, as if can be replaced with as though and like. ठीक है, it doesn't look, it doesn't look like the economy will improve anytime soon. तो इन दोनों सेंटेंसेस को आप जो एज if दिया है इसमें, इसमें एज if के स्थान पर आप एज दो भी लिख सकते हैं और लाइक भी लिख सकते हैं।
जैसे नीचे वाले सेंटेंस को आप बोल सकते हैं you look like you have seen a ghost, ठीक है। तो इस तरीके से हम एज if का प्रयोग करते हैं। और एज if का प्रयोग जब हम इमेजिनरी सिचुएशन को दिखाने के लिए करते हैं तो उसमें हम वर का प्रयोग करते हैं। जैसे ये वाला सेंटेंस देखिए आप, नीचे वाला, ये वाला, she is behaving as if she were the queen of England, ठीक है, वो ऐसे बिहेव कर रही है जैसे कि वो इंग्लैंड की महारानी हो, लेकिन वो इंग्लैंड की महारानी नहीं है, ये पूरी तरीके से काल्पनिक है। तो इसीलिए इसमें वर का प्रयोग सही तरीके से हुआ है और ये सेंटेंस करेक्ट है। They they stared at me as if I were crazy, मतलब उन्होंने मेरी तरफ ऐसे देखा जैसे कि मैं क्रेजी हूं, लेकिन मैं क्रेजी नहीं था या नहीं हूं। तो ये भी एक तरह से अनरियल सेंटेंस है। तो इस तरह के अनरियल सेंटेंसेस में आप वर का प्रयोग करेंगे। अब नीचे वाला सेंटेंस देखिए, his older brother always treats him as if he were a child, ठीक है, उसका जो बड़ा भाई था उसके साथ ऐसा व्यवहार करता था जैसे कि वो बच्चा हो, लेकिन वो बच्चा नहीं था, अनलाइक मतलब not true था वो। तो इसलिए यहाँ पर इस तरह के सेंटेंसेस ये काफ़ी आते हैं एग्जाम में। इन सभी सेंटेंसेस को आप ध्यान से पढ़िए और कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करिए कि एज if का प्रयोग किस तरीके से होता है। चलिए आगे देखते हैं। ठीक है, एज इफ आई केयर, इसका मतलब होता है I do not care. As if I care का मतलब होता है I do not care, मतलब मुझे इस चीज की परवाह नहीं है। तो एक तो आप ये वाला सेंटेंस देखिए, और एक वुड that का भी हम प्रयोग करते हैं। वुड that का मतलब होता है I wish, ठीक है, काश ऐसा होता। Would that this desk were a time desk, I wish this desk were a time desk. तो would that is equivalent to I wish. तो ये थोड़ा सा ओल्ड फैशन्ड है वुड that, लेकिन ये एग्जाम में आया है, पूछा गया है ये एग्जाम में। I wish का कैसे प्रयोग करते हैं हम? I wish का तीन तरह से हम प्रयोग करते हैं। एक <clears throat> wish को दिखाने के लिए, एक रिग्रेट यानी पश्चाताप को दिखाने के लिए, और एक कंप्लेंट करने के लिए। तो जब जब हम विश को दिखाते हैं कि काश ऐसा होता, तो उसमें हम we to का प्रयोग करते हैं। ठीक है, ये सारे सेंटेंस मैं भी एक्सप्लेन करूंगा आपको। रिग्रेट को दिखाने के लिए हम पास्ट परफेक्ट टेंस का प्रयोग करते हैं, रिग्रेट यानी पश्चाताप, और कंप्लेंट को दिखाने के लिए हम वुड और we one का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर ये तीनों कंडीशंस लिखी हुई हैं कि I wish का प्रयोग किस तरीके से होता है, इसको आप आराम से पढ़ें, और इसमें रूल भी दिए हैं सारे।
If only का प्रयोग भी करते हैं और I wish का प्रयोग भी करते हैं, ठीक है। इफ ओनली और I wish, इसमें हम सिंपल पास्ट टेंस लगाते हैं। आप यहाँ पर देखिए, if only I knew how to use a computer, computer, काश मुझे पता होता कि कंप्यूटर को हम किस तरीके से यूज करते हैं। मतलब उसकी ये विश है प्रेजेंट टेंस में, काश मुझे ऐसा पता होता, ठीक है। इफ ओनली I knew, या आप बोल सकते हैं आई विश I knew, काश मैं इसको जानता, ठीक है। तो ये यहां पर दिया हुआ है, I wish I were a millionaire, काश मैं मिलियनेयर होता। तो ये सेंटेंस भी करेक्ट है और ये वाला सेंटेंस भी करेक्ट है, इसको आप अच्छे तरीके से देखें, ठीक है। तो एक तो हो गया ये पहली कंडीशन I wish का प्रयोग। दूसरा देखते हैं हम रिग्रेट। यहाँ पर हम रिग्रेट के सेंस में बता रहे हैं कि काश मैंने ऐसा किया होता, इसमें पास्ट परफेक्ट टेंस का हम यूज करते हैं। If only I had woken up early, काश मैं जल्दी जगा होता उस दिन, काश मैं उस दिन जल्दी जगा होता। ये रिग्रेट के सेंटेंसेज हैं, पश्चाताप के सेंटेंसेज हैं। इसमें हम हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसे ये वाला सेंटेंस देखिए, I wish I hadn't committed that mistake, काश मैंने वो गलती नहीं की होती। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंसेज हैं, ठीक है। ये रिग्रेट के लिए हम यूज करते हैं और एक्शन जो होता है इसमें पास्ट होता है। यहां पर हम देखते हैं कंप्लेनिंग के लिए। तो कंप्लेनिंग जब हम करते हैं तो उसमें हम वुड का प्रयोग करते हैं। I wish you wouldn't arrive so late all the time, ठीक है। काश आप जो लेट आते हैं डेली के डेली, इतना लेट आप नहीं आते तो कितना अच्छा होता। I wish you wouldn't arrive so late all the time, ठीक है। इसमें वुड का प्रयोग हम करते हैं, हैड not का इसमें प्रयोग नहीं करते। तो ये तीन कंडीशंस में I wish का प्रयोग होता है, विश के लिए, रिग्रेट के लिए और कंप्लेनिंग के लिए। ये पैसिव वॉइस है, कंडीशनल सेंटेंस के पैसिव वॉइस काफी आते हैं बैंक एग्जाम में, एसएससी एग्जाम में, बैंक क्लर्क एग्जाम में भी आते हैं ये। तो इसको आपको अच्छे तरीके से समझना होगा। कंडीशनल देखिए, एक्टिव वॉइस में क्या होता है, एक्टिव वॉइस में जो डूअर होता है, जो जो किसी काम को करने वाला होता है, वो एक्शन में होता है, जबकि पैसिव वॉइस में किसी व्यक्ति के द्वारा उस डूअर के ऊपर काम किया जाता है। इस कॉन्सेप्ट को आप अच्छे तरीके से समझें कि एक्टिव वॉइस में जो एक्शन होता है वो डूअर के द्वारा होता है, डूअर उसमें मेन होता है, जबकि पैसिव वॉइस में जो डूअर है उसके ऊपर कोई एक्शन किया जाता है। जैसे यदि मैं आपसे बोलूं कि I teach, मैं पढ़ाता हूं, ठीक है, तो ये आपका हुआ एक्टिव वॉइस। और यदि मैं आपसे बोलूं कि मुझे पढ़ाया जाता है किसी और व्यक्ति के द्वारा, तो मैं बोलूंगा I am taught, ठीक है, I am taught by my teacher, I am taught by my sister, I am taught by my father. तो ये जो सेंटेंसेस हैं ये हैं आपके पैसिव वॉइस के। जब सब्जेक्ट जो होता है उसके ऊपर कोई काम होता है तो उसको हम बोलते हैं पैसिव वॉइस, और जब सब्जेक्ट खुद काम करता है तो उसको हम बोलते हैं एक्टिव वॉइस।
ठीक है, तो पैसिव वॉइस में जैसे यहाँ पर हम इन सेंटेंसेस में हैड का प्रयोग कर रहे हैं, ये एक्टिव वॉइस है, तो पैसिव वॉइस में हम हैड बीन का प्रयोग करेंगे। ठीक है, हैड बीन, हैड बीन, और जो वुड have वाला पार्ट है उसमें वुड have been का प्रयोग होगा, जो इफ वाला पार्ट है उसमें हैड बीन का प्रयोग होगा पैसिव वॉइस में। ठीक है, तो ये ऊपर वाला सेंटेंस एक्टिव है, नीचे वाला पैसिव है, ये एक्टिव है, ये पैसिव है, ये एक्टिव है, ये पैसिव है, इस तरह से हैं ये सेंटेंस। जैसे यहाँ पर आप देखिए, if you had told me, यदि तुमने मुझे बताया होता, और पैसिव क्या होगा, यदि मुझे बताया गया होता, if I had been told. ठीक है, तो हमेशा आप याद रखिए कि जो पैसिव वॉइस का सेंटेंस होगा उसमें आप हमेशा किसी ना किसी एजेंट को बाय के द्वारा आखिरी में लगा सकते हैं। यदि मैं बोलूं कि मुझे पढ़ाया गया तो मैं बोल सकता हूं किसी के द्वारा, ठीक है, तो ये पैसिव वॉइस हुआ। और यदि मैं बोलूं कि मैंने पढ़ाया, ठीक है, तो इसमें मैं किसी के द्वारा नहीं लगा सकता, मैंने पढ़ाया किसी के द्वारा ऐसा मैं नहीं बोल सकता। ठीक है, इसलिए मैंने पढ़ाया ये जो सेंटेंस होगा ये एक्टिव वॉइस होगा, और मुझे पढ़ाया गया इसमें मैं किसी के द्वारा लगा सकता हूं, तो इसलिए ये हो गया आपका पैसिव वॉइस। मुझे पढ़ाया गया, I was taught by someone. तो ये कॉन्सेप्ट मुझे लगता है, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं आपको कि एक्टिव वॉइस क्या होता है और पैसिव वॉइस क्या होता है। यदि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है तो काफ़ी हेल्प आपको मिलेगी। देखिए ये सेंटेंस जो है ऊपर वाला ये एक्टिव वॉइस में है और नीचे वाला पैसिव वॉइस में है। If I had been told, यदि मुझे बताया गया होता किसी व्यक्ति के द्वारा, ठीक है, तो इसलिए इसमें ये जो है ये पैसिव वॉइस है और ये जो है ये एक्टिव वॉइस है। अब देखिए if you had helped me, यदि तुमने मेरी मदद की होती, तो ये क्या हुआ, एक्टिव वॉइस हुआ। If I had been help, यदि मेरी मदद की गई होती किसी व्यक्ति के द्वारा, तो ये हुआ आपका पैसिव वॉइस। अब यहां पर यदि आप बीन हटा दें तो ये गलत हो जाएगा। इफ आई हैड हेल्प्ड इस तरीके से करेंगे तो ये गलत हो जाएगा। इसके मैं सेंटेंस अभी और बताऊंगा आपको। If you had supported me, यदि तुमने मुझे सहारा दिया होता। If I had been supported का क्या मतलब है, यदि मुझे सहारा दिया गया होता किसी व्यक्ति के द्वारा, तो ये हुआ आपका पैसिव वॉइस। यहां पर देखिए वुड हैव, एक्टिव वॉइस में वुड हैव लगाएंगे और पैसिव वॉइस में वुड हैव बीन लगाएंगे। मुझे नौकरी मिल गई होती, I would have got the job, ठीक है, ठीक है। अब मैं इसमें ऐसे नहीं बोल सकता कि I would have got the job by me, मतलब मुझे नौकरी मिल गई होती मेरे द्वारा, तो ये तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। तो जब मैं इसको पैसिव वॉइस में बोलूंगा तो मैं किसी ना किसी एजेंट के द्वारा कोई काम होगा, वहां पर कोई ना कोई एजेंट वहां पर होगा जिसके द्वारा काम होगा। I would have been selected, मुझे चुन लिया गया होता किसी व्यक्ति के द्वारा, ठीक है, किसी बॉस के द्वारा या किसी पैनल के द्वारा, तो इसलिए ये नीचे वाला जो सेंटेंस है ये पैसिव वॉइस है।
I would have got the award, मुझे इनाम मिल गया होता, मुझे इनाम दे दिया गया होता किसी के द्वारा। I would have been given the award, ये जो है ये पैसिव वॉइस है। एक्टिव वॉइस में बीन नहीं आएगा, एक्टिव वॉइस में हैड प्लस वी थ्री आएगा और पैसिव वॉइस में would have plus would have been आएगा और उसके बाद फिर थर्ड फॉर्म आएगी। तो इसको आप एकदम क्लियर करें। मैंने उसे बुलाया होता, I would have called him, और मुझे बुलाया गया होता उसके द्वारा या किसी और व्यक्ति के द्वारा, तो I would have been called. तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझना है, इस कॉन्सेप्ट के बेस पर काफी सेंटेंस आते हैं एग्जाम में। देखिए, if I had answered the last question I would have selected, ऊपर वाला सेंटेंस देखिए, ये वाला सेंटेंस गलत कैसे हो गया ये सेंटेंस, इसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। If I had answered the last question, यदि मैंने लास्ट क्वेश्चन का जवाब दिया होता तो मुझे सिलेक्ट कर लिया गया होता बॉस के द्वारा या किसी पैनल के द्वारा। ठीक है, तो इसमें एजेंट आ रहा है, तो एजेंट आ रहा है तो इसका मतलब इसको आपको पैसिव वॉइस में लिखना है, लेकिन आपने तो यहाँ पर बीन लगाया ही नहीं है, तो इसलिए सेंटेंस गलत हो गया। तो ये सेंटेंस सही क्या होगा, I would have been selected. ठीक है, क्योंकि इस सेंटेंस को आपको पैसिव वॉइस में लिखना है, क्योंकि उसमें एजेंट आ रहा है, इसलिए हम समझ गए कि इसको आपको पैसिव वॉइस में लिखना है, और पैसिव वॉइस में लिखने के लिए आपको इसको would have been plus V three आपको बोलना पड़ेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, ये कई बार बैंकिंग एग्जाम में पूछा गया है, इसको आप ध्यान से समझिए। If I had been an S C candidate I would have been selected, मुझे सिलेक्ट कर लिया गया होता किसी व्यक्ति के द्वारा, यदि मैं रहा होता, यदि मैं कैसा रहा होता, एससी कैंडिडेट रहा होता। तो ये ये स्टेट हम दिखा रहे हैं यहां पर, ठीक है, हैड बीन के द्वारा हम स्टेट दिखाते हैं, दशा, और जब एक्शन होता है तो हैड प्लस वी थ्री दिखाते हैं। यदि मैं टीचर रहा होता तो हम हैड बीन बोलेंगे, ठीक है, और यदि मैंने पढ़ाया होता तो हम हैड प्लस वी थ्री बोलेंगे उसको। तो इस चीज को भी आप समझें कि एक्शन का प्रयोग कब होता है और स्टेट का प्रयोग कब होता है। ये स्टेट है, ये यदि मैं एससी कैंडिडेट रहा होता तो मुझे सेलेक्ट कर लिया गया होता। If I had been an SC candidate I would have been selected, ये सेंटेंस करेक्ट है आपका। If I were you, यदि मैं तुम्हारी जगह होता तो ये सही है। I would have been invited, ठीक है, तो ये भी सही है यहां पर। और ये वाला सेंटेंस देखते हैं, यहां पर यदि आप करेक्ट करें इसको तो यहां पर आप हैड बीन भी लिख सकते हैं। हैड बीन एक्चुअली grammar के हिसाब से यहां पर सही होगा, लेकिन वर यू भी आप बोल सकते हैं, लेकिन स्पोकन इंग्लिश में। लेकिन यदि आप grammar, प्योर grammar आप पढ़ते हैं तो यहाँ पर वर के स्थान पर आपको हैड बीन रखना होगा, क्योंकि वुड have been के साथ हैड बीन आता है यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। लेकिन स्पोकन इंग्लिश में ऐसा आप बोल सकते हैं। कुछ, कुछ ग्रामेरियन इस सेंटेंस को सही मानते हैं, लेकिन स्ट्रिक्टली स्पीकिंग यहाँ पर हैड बीन जो होगा वो सही होगा।
इसको देखते हैं, I would have been called for the interview if I had scored 420 I out of 500। मुझे इंटरव्यू के लिए बुला लिया गया होता यदि मैंने स्कोर किए होते 500 में से 420। ठीक है, तो ये सेंटेंस आपका सही है। और नीचे वाला सेंटेंस देखते हैं, if I had been told earlier about it I would have taken the right decision. ये भी सही है। यदि if I had been told earlier about it, यदि मुझे इसके बारे में पहले बताया गया होता तो मैंने सही डिसीजन ले लिया होता। तो ये भी आपका सेंटेंस सही है। तो कैसा लगा आपको ये Conditional Sentences का वीडियो? यहाँ पर आप अपना फीडबैक दें मुझे और बताएं कि कैसा लगा आप। ये मेरा नंबर भी है, इसके थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए, SSC के लिए, बैंकिंग के लिए और दूसरे सभी एग्ज़ाम्स के लिए। So thank you very much for watching this video. Thank you.